दोस्तों share market में एक अच्छी खासी करेक्शन अभी देखने को मिल रही है और जैसे कि मैं आपको पिछले तीन चार महीने से बता रहा हूं कि share market में दो हज़ार बाईस में ऐसे ही आपको लगातार वॉलेटिलिटी देखने को मिलने वाली है। तो दो हज़ार बाईस में आपको करना क्या होगा कि जब मार्केट ऊपर जाती है तो आपको कुछ नहीं करना है और जब मार्केट करेक्शन मोड में आती है, nifty हज़ार दो हज़ार पॉइंट करेक्ट होती है, तो आपको गुड क्वालिटीज़ की कंपनीज को जो करेक्शन बहुत ज़्यादा दिखा चुकी होंगी उनको अपने पोर्टफोलियो में ऐड करना है। आपको डरना नहीं है कि stock market गिर गई है और उसमें मुझे इन्वेस्ट नहीं करना है, बल्कि जब मार्केट ऊपर जाती है तब आपको इन्वेस्ट करने से बचना है, क्योंकि एक्चुअली रिटेल इन्वेस्टर्स एग्जैक्टली उल्टा कर रहे हैं। अभी जब बिल्कुल रिसेंट में मार्केट अट्ठारह हज़ार के आसपास गई थी तब बहुत सारे लोग इन्वेस्टमेंट करना शुरू कर दी थी और जब मार्केट सत्रह हज़ार के आसपास जाती है तो इन्वेस्टमेंट करना बंद कर देते हैं और हम सेलिंग करना लगते हैं। आपको एग्जैक्टली इसका उल्टा करना है। अब जब मार्केट सत्रह हज़ार के आसपास आ गई है तो मुझे लगता है कि आप एक पंद्रह बीस परसेंट का जो अपना टोटल पैसा है वो इन्वेस्ट कर सकते हैं अगर आप इन्वेस्टमेंट के बारे में सोच रहे हैं। तो आज मैं उन्हीं कंपनीज के बारे में बात करने वाला हूं जो एक गुड क्वालिटी की कंपनीज हैं और जो अच्छा खासा करेक्शन दिखा चुकी है, जो लंबे टाइम में आपको अच्छी रिटर्न्स दे सकती हैं और इस पॉइंट ऑफ टाइम पे एक अच्छी बाइंग ऑप्शन आपके पास हो सकती है। और बल्कि मैं ये भी आपको बोलूंगा कि पूरी दो हज़ार बाईस में आप इन कंपनीज में नजर रखें, जैसे जैसे ये कंपनीज करेक्शन मोड में आती है थोड़ा थोड़ा करके आप इन कंपनीज को एक्युमुलेट करें। लेकिन दो हज़ार बाईस में बहुत ज्यादा किसी भी पॉइंट ऑफ टाइम पे आपको लमसम में इन्वेस्टमेंट नहीं करनी है, ये चीज आप ख्याल रखें, क्योंकि मार्केट बहुत ज्यादा वॉलेटाइल रहने वाली है। तो थोड़ा थोड़ा करके एस I P mode में ही आपको इन्वेस्ट करना है, चाहे आप mutual funds में इन्वेस्ट करते हैं चाहे आप स्टॉक्स में इन्वेस्ट करते हैं। तो अब आइए दोस्तों देखते हैं वो कौन से स्टॉक्स हैं जो एक अच्छी बाइंग अपॉर्चुनिटी इस वक्त दे रहे हैं। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने अपना डीमैट अकाउंट नहीं खुलवाया तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां पर जाकर खुलवा सकते हैं। तो सबसे पहली कंपनी आ जाती है icici bank limited. तो इस कंपनी के बारे में हम लंबे टाइम से बात कर रहे हैं और हर बार जब ये सात सौ के आसपास आया है तो मैंने आपको बोला है कि आप थोड़ा बहुत यहां पर ऐड करने के बारे में सोच सकते हैं इसको, क्योंकि ये एक अच्छा सपोर्ट लेवल सात सौ के आसपास दिखा रहा है। यहां पर आप देखिए मार्च में ये सात सौ के आसपास गया था और उससे वहां पर ऊपर चला गया था। उसके अलावा आप और पीछे चलेंगे तो यहां पर आप दिसंबर इक्कीस में देख सकते हैं, दिसंबर इक्कीस में दो बारी ये सात सौ के लेवल से घूमा था। उसके बाद अक्टूबर में, तो काफी लंबे टाइम से सात सौ की जो रेंज है, छह सौ अस्सी से सात सौ की जो रेंज है, उसमें इसका अच्छा काफी अच्छी बाइंग अपॉर्चुनिटी इस शेयर ने आपको दी है। लेकिन अभी जो इसके रिसेंट में कल ही रिजल्ट अनाउंस हुए हैं तो काफी अच्छे एक्सपेक्टेशन से काफी अच्छे रिजल्ट आए हैं। तो मुझे लगता है कि ये शेयर अब आपको सात सौ में थोड़ा मुश्किल होगा रिसेंटली मिलने में, लेकिन एक अच्छा शेयर है ये जो कि लॉन्ग टर्म में आपको एक अच्छी रिटर्न्स जनरेट करके दे सकता है। उसका रीजन ये रहा है कि रिसेंट में पिछले दो तीन सालों में ड्रास्टिकली इसका प्रॉफिट है वो ग्रोथ हुआ है उसमें, आप देख सकते हैं तीन सालों में इक्यावन परसेंट की ग्रोथ है, एक साल में सैंतीस परसेंट की ग्रोथ है और पांच सालों में बीस परसेंट की ग्रोथ है। तो ग्रोथ बहुत अच्छी शेयर के प्रॉफिट में लगातार देखने को मिल रही है, जिसकी वजह से अब मुझे लगता है कि आने वाले टाइम में ये शेयर एक अच्छी रिटर्न्स जनरेट करके देगा और साथ ही साथ जो एन पी ए हैं वो भी इसके कम हो रहे हैं। तो बहुत अच्छा शिफ्ट इसने होलसेल से रिटेल में दिखाया है, जिसकी वजह से एक अच्छी खासी यहां पर बाइंग अपॉर्चुनिटी ये शेयर आपको दे रहा है। दूसरा शेयर भी दोस्तों बैंकिंग सेक्टर से अगर हम बात करते हैं, H D F C bank. हालांकि जो रिजल्ट थे इसके वो बहुत ज्यादा एंकरेजिंग नहीं आए हैं, लेकिन अच्छी कंपनीज को अगर आपको अपने पोर्टफोलियो में प्राइस पे ऐड करना है तो ऐसे ही मौके होते हैं जब कोई क्वार्टर कंपनी का खराब जाए या एक डेढ़ साल तक कंपनी परफॉर्म ना करे, लेकिन उसके जो फंडामेंटल्स हैं उनमें बहुत ज्यादा अलग फर्क नहीं आया हो। तो ऐसे ही कुछ मौके होते हैं जब आपको इन कंपनीज को पोर्टफोलियो में ऐड करने की जरूरत होती है। तो यहां पर अगर आप देखेंगे लगभग अपने बावन वीक लो के आसपास ये चल रहा है। आप देख सकते हैं बारह सौ बानवे के आसपास का इसका बावन वीक लो रहा है, तो बावन वीक लो के आसपास ये चल रहा है। पी रेशो वाइज अगर आप देखेंगे, पी रेशो की जो इसकी पांच सालों की एवरेज रही है वो सत्ताईस पॉइंट नौ सात के पास रही है, अभी इसका उन्नीस पॉइंट आठ के आसपास भी है। तो इसका फाइव ईयर का पी रेशो भी बहुत ज्यादा कम हो चुका है। अगर आप तीन सालों के देखेंगे तो तीन सालों में भी पच्चीस का मीडियन पी रहा था, एक साल में भी देखेंगे तो चौबीस के आसपास का पी रेशो है। तो पी रेशो इसका काफी कम धीरे धीरे हो चुका है, उन्नीस के आसपास पी रेशो इसका आ चुका है। तो काफी यहां पर रिलेटिवली जो इसका प्राइस है वो कम हो रहा है। तो एक अच्छी अपॉर्चुनिटी आप मान सकते हैं इसको, लॉन्ग टर्म में आपको अच्छी ग्रोथ दिखा सकता है ये शेयर। अब यहां पर जितनी भी नेगेटिव्स थे वो यहां पर धीरे धीरे प्राइस इन हो रहे हैं। खराब इसका जो रिजल्ट रहा है उसकी वजह से काफी ज्यादा यहां पर गिरावट इसमें देखने को मिली है। अब यहां पर अगर आप देखेंगे तीन सालों में शेयर ने परफॉर्म नहीं किया है, तो लगभग आप देख सकते हैं तीन साल पुराने प्राइस पे इस वक्त आपको ये शेयर मिल रहा है, क्योंकि तीन साल में सिर्फ सिक्स परसेंट के आसपास की रिटर्न इसने दी है। लेकिन आप यहां पर देखिए प्रॉफिट ग्रोथ में क्या बहुत ज्यादा कुछ फर्क आया है, नहीं आया है। पांच सालों में ट्वेंटी परसेंट की ग्रोथ है प्रॉफिट में, तीन सालों में नाइनटीन परसेंट की, एक साल में ट्वेंटी परसेंट की और दस सालों में ट्वेंटी टू परसेंट की ग्रोथ है। सेल्स की ग्रोथ में फर्क आया है जिसकी वजह से यहां पर थोड़ा इंपैक्ट आता है, लेकिन प्रॉफिट जो ज्यादा मायने रखता है वहां पर बहुत ज्यादा असर नहीं आया है। तो ये एक बहुत ज्यादा पॉजिटिव है। रिटर्न ऑन इक्विटी भी इसकी लगातार सेम चल रही है, दस सालों में अठारह परसेंट की, पांच सालों में सत्रह परसेंट की, तीन सालों में भी सत्रह परसेंट की। तो ये जो टाइम होता है, जो लीन पीरियड होता है किसी भी शेयर का, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर को ऐसे मौकों की तलाश रहती है। ऐसे मौके में धीरे धीरे, मैं जैसे कि मैंने शुरू में भी आपको बोला था एक साथ बहुत ज्यादा परचेज आपको कुछ भी नहीं करना है, थोड़ा थोड़ा करके आपको यहाँ पर परचेज इस साल करना होगा, क्योंकि मार्केट आपको बार बार मौके देगी, हो सकता है इससे अच्छा मौका भी आपको मिले, तो इसलिए थोड़ा थोड़ा करके आपको अगले एक साल तक इन्वेस्टमेंट करनी है। तो यहां पर आप देखेंगे सात दस सालों की इसकी स्टॉक की सी ए जी आर सेवनटीन परसेंट की है, पांच साल में गिर के बारह परसेंट की रह गई, तीन सालों में छह परसेंट की रह गई, एक साल में माइनस फोर परसेंट की रह गई। तो यहां पर मुझे लगता है कि ऑलरेडी काफी सारे नेगेटिव्स प्राइस्ड इन इस स्टॉक में ऑलरेडी हो चुके हैं। तो ये दो बैंकिंग सेक्टर के जो दिग्गज स्टॉक हैं, मुझे लगता है कि ये आपके पोर्टफोलियो में इस वक्त आपको ऐड करके एक अच्छी रिटर्न्स जनरेट करके दे सकते हैं। इसके अलावा चलते हैं एक और शेयर जिसपे काफी नेगेटिव अभी चल रही है सिचुएशन, वो है इंफोसिस लिमिटेड। दोस्तों देखिए यहां पर भी मैं वही चीज बोलूंगा, अच्छी खासी गिरावट यहां पर देखने को मिली है, एक दिन में सेवन परसेंट के आसपास की गिरावट आ गई थी। लेकिन अगर आप अभी भी ओवरऑल फंडामेंटल्स इस शेयर के देखेंगे तो अगर हम यहां पर इसकी रिटर्न्स देखते हैं, सी ए जी आर प्रॉफिट ग्रोथ देखते हैं, एक साल में फोर्टीन परसेंट की, तीन साल में थर्टीन परसेंट की, दस सालों में टेन परसेंट की, तो कोई ग्रोथ में प्रॉफिट की बहुत ज्यादा फर्क नहीं आया है। सेल्स ग्रोथ देखिए एक साल में इक्कीस परसेंट, तीन सालों में फोर्टीन परसेंट, तो सेल्स की ग्रोथ भी अच्छी है, प्रॉफिट की ग्रोथ भी ओवरऑल अच्छी है। एक क्वार्टर दो क्वार्टर खराब होने से बहुत ज्यादा ऐसे बड़ी कंपनीज को फर्क नहीं पड़ता है। अपॉर्चुनिटीज क्रिएट होती हैं इन्वेस्टर्स के लिए, क्योंकि ये, ये स्टॉक्स ऐसे हैं, इंफोसिस, hdfc bank, बहुत ज्यादा मौका नहीं मिलता है इसको लंबे टाइम तक लो प्राइस में खरीदने का, तो यहां पर एक अच्छा प्राइस आपको मिल रहा है जिनमें आप इस स्टॉक को खरीद सकते हैं। अब hdfc bank और इंफोसिस में एक चीज आपको याद रखनी है कि एक अचानक से ऐसा नहीं होने वाला इनमें कि स्टॉक अचानक से भागने लगेंगे, तो आप अपना प्राइस चूज कर सकते हैं, आप डिसाइड कर सकते हैं कि भाई तेरह सौ के नीचे अगर hdfc bank आएगा तो हम उसको धीरे धीरे ऐड करने के बारे में सोचेंगे, या इंफोसिस अगर पंद्रह सौ के आसपास आएगा तो हम धीरे धीरे ऐड करेंगे। अब अपने हिसाब से प्राइस डिफाइन कर सकते हैं और इनको धीरे धीरे ऐड अपने पोर्टफोलियो में करने के बारे में सोच सकते हैं। दूसरी दिग्गज कंपनी, यहां पर भी वही चीज हुई है कि यहां पर भी जो रिजल्ट थे इस क्वार्टर के वो एक्सपेक्टेशन जैसे नहीं आए हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि कंपनी खराब हो गई है। कंपनी आज भी उतनी ही अच्छी है। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड देखिए पचपन परसेंट, रिटर्न ऑन इक्विटी देखिए चौवालीस परसेंट के आसपास, तो कंपनी आज अच्छी है अभी भी, लेकिन एक साल के रिटर्न्स अगर हम यहां पर देखते हैं तो सोलह परसेंट की सी ए जी आर रिटर्न है। अगर आप प्रॉफिट ग्रोथ देखें पंद्रह परसेंट की एक साल में, सेल्स ग्रोथ देखें तो सत्रह परसेंट की, तो ये भी एक ऐसी कंपनी है जो लगातार आपको अच्छी रिटर्न्स देगी, लेकिन पेशेंस के साथ धीरे धीरे इनको इनके प्राइसेस आप डिफाइन कीजिए कि आपको किस प्राइस पे इनको लेना सही रहेगा।
क्योंकि अभी मार्केट और भी अच्छा मौका दे सकती है और ये भी एक मौका है थोड़ा थोड़ा करके इन्वेस्ट करने का। तो ये थे कुछ चार ऐसी कंपनीज जो मुझे लगता है कि आपको एक अच्छी रिटर्न आने वाले टाइम में जनरेट करके दे सकती है। इसके अलावा H D F C life पे काफी सारे लोग पूछ रहे थे, तो देखिए मैंने H D F C life के लिए आपको यही बोला हुआ है कि H D F C life का पांच सौ रुपए पे बहुत अच्छा सपोर्ट लेवल है। तो जैसे ही इसको धीरे धीरे मैं भी इस शेयर में यही कर रहा हूं, जैसे ही ये पांच सौ के आसपास आता है तो मैं थोड़ा बहुत इसको ऐड कर लेता हूं अपने पोर्टफोलियो में, क्योंकि यहां पर भी वही चीज है कि बहुत ज्यादा अभी स्कोप कुछ ऐसा नहीं है कि बहुत ज्यादा कुछ ग्रोथ हो जाएगी। तो पांच सौ सवा पांच सौ के बीच में जैसे ही ये शेयर आता है मैं थोड़ा बहुत अपने पोर्टफोलियो में इसको ऐड कर लेता हूं, क्योंकि आप यहां पर देखिए पांच सौ का एक ऐसा अच्छा सपोर्ट लेवल बना हुआ है जिससे ये बार बार घूम रहा है। पांच सौ पांच सौ दस के आसपास जाके एक अच्छी बाइंग इस शेयर में देखने को मिलती है। उसका रीजन क्या है कि ये शेयर इतना क्यों गिर रहा है? आप देखिए एक साल में नेगेटिव नाइनटीन परसेंट की रिटर्न है, एक साल में प्रॉफिट की डी ग्रोथ हुई है फोर्टीन परसेंट से, लेकिन सेल्स की ग्रोथ अच्छी है, अभी भी थर्टी वन परसेंट की ग्रोथ हुई है। प्रॉफिट में ग्रोथ क्यों नहीं हो रही है? उसका सिंपल रीजन कोविड नाइनटीन की वजह से। सिंस ये एक लाइफ इंश्योरेंस कंपनी है, बहुत सारे लाइफ इंश्योरेंस के क्लेम इस कंपनी को प्रोसेस करने पड़े हैं, जिसकी वजह से उसका जो प्रॉफिटेबिलिटी है उस पर लगातार इंपैक्ट आ रहा है और कंपनी यहां पर बहुत ज्यादा नेगेटिव प्रॉफिट में आ रही है, जिसकी वजह से शेयर में एक दो साल में यहां पर थोड़ी ज्यादा ग्रोथ नहीं दिख रही है। लेकिन कंपनी अच्छी है, फंडामेंटल्स अच्छे हैं, अगेन स्कोप अच्छा है सेक्टर का, तो कोई रीजन नहीं समझ आता कि लॉन्ग टर्म में ये परफॉर्म क्यों नहीं करेगा। लेकिन आपको प्राइस डिफाइन करना है, जैसे कि पांच सौ का यहाँ पर एक अच्छा सपोर्ट लेवल दिखता है। ऐसे ही icici lombard के बारे में भी जैसे मैंने आपको पहले भी बोला था, icici lombard भी एक काफी अच्छी जनरल इंश्योरेंस कंपनी है। इसके पास भी बहुत सारे अलग अलग इंश्योरेंसेज हैं, fire insurance, health insurance, car insurance, बहुत सारे डिफरेंट इंश्योरेंसेज ये एक कंपनी यहाँ पर हैंडल करती है। यहाँ पर भी वही हो रहा है कि एक साल में अच्छी रिटर्न्स नहीं है, प्रॉफिट में भी डी ग्रोथ है, क्योंकि इनका जो हेल्थ इंश्योरेंस बिजनेस है उसमें काफी ज्यादा क्लेम्स प्रोसेस करने पड़े, जिसकी वजह से यहाँ पर वो चीज देखने को मिलती है। अगर इस शेयर की बात करें तो यहाँ पर आप देखेंगे बारह सौ बारह सौ पचास के आसपास एक अच्छा सपोर्ट है। आप लगातार देखेंगे बारह सौ बारह सौ पचास, और लॉन्ग टर्म में भी अगर आप देखेंगे तो आप देख सकते हैं ये जो बारह सौ की रेंज है इसकी, वो काफी लॉन्ग टर्म में भी इसका काफी अच्छा सपोर्ट रहा है। तो बारह सौ बारह सौ दस के बीस की रेंज में आप यहाँ पर इसको अपने पोर्टफोलियो में ऐड करने के बारे में सोच सकते हैं। उसके अलावा दो तीन कंपनीज जो थोड़ा अगर आप ज्यादा रिस्क लेना चाहते हैं तो आप ऐड कर सकते हैं। एम टी आर टेक्नोलॉजीज, देखिए ये कंपनी मैं काफी टाइम से आपसे बात करता हूं, काफी अच्छी मुझे लगती है। अभी अपने ऑल टाइम हाई पच्चीस सौ से काफी ज्यादा करेक्शन में आ चुकी है और लगातार यहां पर अगर आप इसके प्रॉफिट और सेल्स की ग्रोथ देखेंगे यहां पर दोस्तों आप इसकी प्रॉफिट की ग्रोथ देखिए, दस सालों में इकतालीस परसेंट, पांच सालों में दो सौ तीन परसेंट, तीन सालों में एक सौ चार परसेंट, एक साल में साठ परसेंट। तो प्रॉफिट की ग्रोथ लगातार ये एक अच्छी ग्रोथ दिखा रही है। सेल्स की ग्रोथ देखिए सोलह परसेंट दस सालों में, पांच सालों में पच्चीस परसेंट की ग्रोथ। तो ग्रोथ वाइज काफी अच्छी कंपनी है। इसका जो बिजनेस है वो भी काफी अच्छा स्कोप है। ये कंपनी मैन्युफैक्चर करती है अलग अलग स्पेयर पार्ट्स, और किन सेक्टर्स के लिए करती है, energy sector, nuclear sector, space sector, aerospace, defence. तो ऐसे ऐसे सेक्टर्स के लिए ये spare parts, assemblies, machine equipments बना रही है, जहां पर इसकी एक तरीके से मोनोपोली चल रही है। तो ये एक अच्छी रिटर्न्स आपको दे सकती है। इसके अलावा अगर एक मैं स्मॉल कैप कंपनी के बारे में बात करता हूं, एच एफ सी एल, तो ये कंपनी भी अच्छा स्कोप मुझे लगता है लॉन्ग टर्म में अच्छी खासी ग्रोथ आपको दिखा सकती है और अच्छा खासा करेक्शन भी इसने अभी रिसेंट में दिखाया है। अगर आप एक साल में देखेंगे तो सेवेंटी की रेंज एक अच्छी रेंज इसकी दिखती है। आप देख सकते हैं यहाँ पर सेवेंटी के आसपास अच्छा सपोर्ट इस शेयर ने लगातार दिखाया है। तो सेवेंटी के आसपास एक अच्छा यहाँ पर आपको सपोर्ट दिखता है शेयर में, और सेवेंटी के आसपास ही इसका टू हंड्रेड डी एम ए भी चल रहा है। तो ये शेयर टू हंड्रेड डी एम ए के आसपास एक अच्छा शेयर यहाँ पर सपोर्ट दिखा रहा है। तो सेवेंटी के आसपास ये शेयर अच्छी रिटर्न्स आपको दे सकता है। अगर आप यहां पर देखेंगे इसकी भी प्रॉफिट ग्रोथ देखिए, एक साल में हंड्रेड परसेंट की ग्रोथ है, तीन सालों में थर्टीन परसेंट की, और दस सालों में अगर आप सेल्स ग्रोथ देखिए यहाँ पर फोर्टी एट परसेंट की। तो ग्रोथ वाइज काफी अच्छा स्टॉक है। यहाँ पर अगर आप दोस्तों देखेंगे तो ये शेयर बेसिकली ये इस कंपनी के बारे में मैं डिटेल वीडियो भी बना चुका हूं। ये कंपनी काम क्या करती है अगर आप लोगों को नहीं पता है तो ये बेसिकली टेलीकॉम इंफ्रास्ट्रक्चर के काम में ये कंपनी है, और जो टेलीकॉम इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए इक्विपमेंट लगते हैं, ऑप्टिकल फायर लगती है, ऑप्टिकल फायर केबल लगती है, वो ये कंपनी लगाती है। और नॉर्थ में काफी ज्यादा ये काम अभी कर रही है और बहुत ज्यादा जो इसके अगर हम कस्टमर्स की बात करते हैं तो रिलायंस जियो इसका एक मेजर कस्टमर है जिसको ये सप्लाई यहाँ पर कर रही है। तो एक अच्छा शेयर ये है और एक अच्छे प्राइसेस पे आप एक सौ एक से देख के आप यहाँ पर देख सकते हैं काफी अच्छी करेक्शन ये शेयर भी आपको यहाँ पर दिखा चुका है। आखिरी कंपनी दोस्तों जो आज जिसके बारे में मैं बताने वाला हूं, तो अगर आपको याद होगा आज से तीन महीने पहले जब ये तेईस सौ के आसपास गया था तब मैंने आपको बोला था इसको अपने पोर्टफोलियो में ऐड करने के लिए, पीआई इंडस्ट्रीज। यहां पर दोस्तों अभी भी काफी ज्यादा करेक्शन इस शेयर में आई हुई है अपने ऑल टाइम हाई से अगर आप देखेंगे तो काफी अच्छी करेक्शन है। शेयर अगर आप बात करें तो केमिकल सेक्टर का ये एक शेयर है जो मेजरली आप देखेंगे डोमेस्टिक और एक्सपोर्ट दोनों में ही यहां पर काम करता है। यहां पर इसके प्रॉफिट में कोई कमी नहीं आई है, प्रॉफिट की ग्रोथ लगातार अच्छी दिखती है, दस पांच तीन सालों में अच्छी ग्रोथ यहां पर है। अगर आप सेल्स की ग्रोथ देखेंगे तो दस पांच तीन हर टाइप में यहां पर अच्छी खासी ग्रोथ देखने को मिलती है। स्टॉक के प्राइस में देखेंगे तो यहां पर स्टॉक के प्राइस में भी अच्छी ग्रोथ है, रिटर्न ऑन इक्विटी भी इसकी अच्छी खासी यहां पर दिखती है। तो ये भी एक शेयर है जो लॉन्ग टर्म में एक अच्छी रिटर्न्स आपको ऑलरेडी दे चुका है, लेकिन पिछले एक साल में बहुत ज्यादा परफॉर्म नहीं कर रहा है। तो एक अच्छा स्कोप है ऐसी कंपनीज को धीरे धीरे पोर्टफोलियो में ऐड करने की। तो दोस्तों ये कुछ कंपनीज है जो मैं लगातार आपको कई बार इस वीडियो में बता चुका हूं और जैसे ही ये कंपनीज मुझे लगता है कि ये अच्छे प्राइस पे आ गई है तो हम लोग इन शेयर्स के बारे में डिस्कशन करते हैं। और लॉन्ग टर्म अगर आपका विजन है इन्वेस्ट करने का पांच सात दस सालों में, तो ये शेयर्स आपको लगातार अच्छी रिटर्न्स दे सकते हैं। बस आपको दो हज़ार बाईस में इतना करना है कि जब शेयर ये बढ़ते हैं तो आपको कुछ नहीं करना है और जब ये शेयर अच्छा खासा करेक्शन दिखाते हैं तो आप इन शेयर्स को ऐड करने के बारे में सोच सकते हैं। बाकी दोस्तों मैं आपको एक चीज क्लियर कर देता हूं कि इनमें से कई स्टॉक्स मेरे पोर्टफोलियो में भी है, तो ये वीडियो किसी भी तरह की इन्वेस्टमेंट एडवाइस नहीं है। आप अपने पोर्टफोलियो में किसी भी शेयर को ऐड करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर बात करें। मेरी तरफ से दोस्तों बस आज इतना ही, धन्यवाद।